दोस्तों, क्या आप एक कॉइन कलेक्टर हैं, आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए नोट और सिक्के, तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें Coinbazzar application को। ये बेस्ट न्यूमिस्मेटिक एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर, जहां पर बहुत सारे COINS और नोट अवेलेबल है, चाहे वो मुगल हो, एंशंट हो, ब्रिटिश इंडिया के COINS हो, रिपब्लिक ऑफ इंडिया के COINS हो, एरर COINS हो, या आप कलेक्शन करते हैं नोट्स का, यहाँ पर error notes, Republic of India के नोट्स, ब्रिटिश इंडिया के नोट्स अवेलेबल है। तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें Coinbazzar App को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है 5 rupees commemorative coin Mahatma Basaveshwar. 5 रुपए के इस महात्मा बसवेश्वर वाले कॉइन की आजकल कुछ ज़्यादा ही चर्चा चल रही है। क्या इस कॉइन की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है? कुछ मैंने वीडियोस भी देखी हैं यूट्यूब पर जिसमें फेस वीडियोस बनाई है लोगों ने और वो बता रहे हैं कि 500 रुपये का एक कॉइन बिकता है ये। तो क्या ये सच बात है? यही सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में जानेंगे हम, और ये भी जानेंगे ये कौन कौन सी धातुओं में सिक्का बना था और कौन से मेटल का सिक्का कितना वैल्यूएबल है। क्योंकि जैसे मैंने बताया बहुत सारी वीडियोस बन चुकी है, सब ने अपनी अलग अलग वैल्यू बताई है। कोई 500 रुपये बता रहा है, कोई 400 रुपये बता रहा है, किसी ने तो 5000 भी बता रखी है एक कॉइन की वैल्यू। लेकिन मैं पूरे जेन्युइन तरीके से आपको सारी चीज़ अच्छे समझाऊंगा। बुक्स के रेफरेंस से भी मैं आपको इसकी प्राइस दिखा दूंगा क्या मार्केट वैल्यू अभी इसकी क्या चल रही है, और अगर ये आप अपने कलेक्शन के लिए खरीदते हैं तो कौन सा सिक्का कितने का आपको मिल सकता है। 2006 में बने महात्मा बसवेश्वर के कॉइन दो अलग अलग मेटल में देखने को मिलते हैं। पहला फेरेटिक स्टेनलेस स्टील, दूसरा कॉपर निकल। इन COINS में प्रूफ और UNC set भी आए थे जिनकी कीमत लगभग 3,500-4,000 रुपये आज की डेट में चल रही है। मैं बात करता हूं सबसे पहले आपसे स्टेनलेस स्टील के कॉइन के बारे में। क्या ये वैल्यूएबल है, क्या ये रेयर है? काफ़ी लोगों ने तो बता दिया है लेकिन सही तरीके से वो नहीं बता पाए हैं। क्या अगर वैल्यू इतनी ज़्यादा है तो क्यों है? तो सारी चीज़ आप अच्छे से समझ ले कितनी मार्केट वैल्यू है। अगर आपने बहुत ज़्यादा वैल्यू समझ ली है इन COINS की तो ऐसा नहीं है। 2006 में बने फेरेटिक स्टेनलेस स्टील के महात्मा बसवेश्वर के ये कॉइन, वेट की बात करें तो 6 ग्राम, साइज की बात करें तो 23 mm, shape circular, Bombay mint की तरफ से ढाले गए थे। अगर बात करें कीमत की तो ये आम चलन में ईजिली देखने को मिल जाते हैं, तो ये कॉइन वैल्यूएबल नहीं है। हाँ, अगर आप UNC coin खरीदते हैं किसी से कलेक्शन के लिए अपने, तो ये आपको 15-20 रुपए में मिल सकता है स्टेनलेस स्टील का कॉइन UNC condition में, लेकिन वैल्यू वही है, मार्केट में इजीली आपको देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं कॉपर निकल के कॉइन की। स्क्रीन पर जो 5 रुपए का महात्मा बसवेश्वर का कॉपर निकल का कॉइन आप देख रहे हैं, 9 ग्राम वजन का कॉइन है ये। साइज की बात करें तो 23 mm, शेप सर्कुलर। ये कॉइन कलेक्शन के लिए थोड़े अच्छे हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इनकी कीमत बहुत ज़्यादा है। अगर ये कॉइन आप अपने कलेक्शन के लिए खरीदते हैं तो ये आपको 25 से 30 रुपए तक मिलेगा।
हाँ, ये सच है कि मार्केट में ये कॉपर निकल के कॉइन इतनी आसानी से देखने को नहीं मिलते हैं, क्योंकि अगर स्टेनलेस स्टील के कॉइन से इसकी तुलना करें तो स्टेनलेस स्टील के कॉइन की मिंटेज काफ़ी ज़्यादा हुई है और कॉपर निकल के कॉइन की कम हुई है। तो मार्केट में अगर आप देखेंगे तो general circulation में आपको कॉपर निकल के कॉइन बहुत कम देखने को मिलेंगे, स्टेनलेस स्टील के ईजिली देखने को मिल जाते हैं। तो जिन कॉइन की मिंटेज लो हुई है उनकी वैल्यू भी थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। बहुत ज़्यादा मिंटेज हुई है लेकिन स्टेनलेस स्टील के कॉइन की तुलना में कम हुई है। तो अगर बात करें कॉपर निकल के कॉइन की वैल्यू की, तो ये जैसे मैंने बताया आपको 25 से 30 रुपये दे सकता है। आप बुक्स के रेफरेंस से भी प्राइस देख लीजिए आप इन दोनों कॉइन की, ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए और आपको ये भी पता चल जाए कि जो वीडियोज़ आपने देख ली है जिसमें इन COINS की कुछ भी वैल्यू बताई जाती है, क्या वो सच है या नहीं है। 2020 में मार्केट प्राइस क्या चल रही है इन दोनों कॉइन की, स्टेनलेस स्टील कॉपर निकल के, वो आप अच्छे से देख लीजिए। तो अब बुक्स के रेफरेंस से भी दोस्तों इनके प्राइस देख लीजिए, क्या मार्केट वैल्यू इनकी चल रही है। ये है महात्मा बसवेश्वर का स्टेनलेस स्टील का कॉइन, बॉम्बे मिंट, वैल्यू देख सकते हैं आप 10 रुपए से लेकर 15 रुपए तक। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन है और ये UNC condition है। अब कॉपर निकल वाले कॉइन की देख लीजिए, महात्मा बसवेश्वर का ये कॉपर निकल का कॉइन है, ये भी बॉम्बे मिंट की तरफ से है और कीमत देख सकते हैं एक्स्ट्रा फाइन 10 रुपए, UNC condition 30 रुपए। तो ये दोनों स्टेनलेस स्टील और कॉपर निकल के कॉइन की मार्केट वैल्यू है जो अभी चल रही है। तो आशा करता हूँ ये सारी चीजें आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। ये भी समझ में आ गया होगा क्या महात्मा बसवेश्वर का 5 रुपीज का कॉइन 250, 300, 500 रुपए की कीमत नहीं रखता है। जो सच है वो मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं क्या आगे चलकर ये कॉइन रेयर हो सकता है, नहीं हो सकता है। तो मुझे नहीं लगता है कि आगे जाकर ये रेयर होगा, क्योंकि इन COINS की मिंटेज भी काफ़ी ज़्यादा हुई है लेकिन स्टेनलेस स्टील की तुलना में कम हुई है। तो अगर आप इसको होल्ड करते हैं काफ़ी लंबे टाइम तक भी तो वैल्यू ज़्यादा नहीं बढ़ने वाली है, क्योंकि आप इसको नॉर्मल कॉइन ही कह सकते हो। तो चैनल अगर आपने दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर ले, ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो को मैं यहीं खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।